Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी Goenkans का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज के विषय में अभ्यास करेंगे जो आपके विषय विशेषण से जुड़ा है, पृष्ठ संख्या 40। शुरू करते हैं। सभी बच्चे दिए गए कार्य को समझकर अपनी अपनी व्याकरण की पुस्तिका पर करेंगे। दिया गया है, नीचे दिए गए वाक्यों में से विशेषण शब्द छांटिए और दी गई जगह पर लिखिए। प्यारे Goenkan, जैसा कि आप सभी बच्चे विशेषण जानते हैं, विशेषण किसे कहते हैं? जी हाँ, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता प्रकट करते हैं उन शब्दों को विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पे पहला दिया गया है वाक्य, इमली खट्टी है। तो प्यारे बच्चों, इमली जो है संज्ञा शब्द है, यानी एक चीज का नाम है। तो जो शब्द दिया गया है खट्टी, खट्टी क्या है? जी हाँ, खट्टी जो है विशेषण शब्द है, क्योंकि जो इमली है उसकी विशेषता प्रकट कर रही है खट्टी शब्द। तो आप सभी बच्चे लिखेंगे खट्टी है। अगला वाक्य दिया गया है, चौथी बोतल मेरी है। तो प्यारे बच्चों, बोतल शब्द जो है वो संज्ञा है और जो शब्द चौथी है वो विशेषण है, क्योंकि ये बोतल के बारे में बता रहा है। तो आप सभी बच्चे यहाँ स्थान में लिखेंगे चौथी, यानी चौथी शब्द जो है ये विशेषण शब्द है। ऐसे ही अगले वाक्य में दिया गया है, हमा-, हमारे घर 2 लीटर दूध आता है। यानी जो हमारा घर है, घर स्थान है, घर संज्ञा है, तो यहाँ पे जो लीटर है, लीटर शब्द विशेषण है। तो आप सभी बच्चे लिखेंगे लीटर यहाँ स्थान में। ऐसे ही ये हमारा छोटा परिवार है। तो परिवार बच्चों संज्ञा शब्द कहलाता है और जो छोटा है, छोटा इसकी विशेषता प्रकट करता है, यानी जो छोटा है शब्द ये विशेषण है। तो आप सभी बच्चे यहाँ लिखेंगे छोटा। अगले वाक्य में दिया गया है, वहाँ एक पुराना मंदिर है। तो मंदिर शब्द जो है वो संज्ञा है, एक स्थान है, और जो पुराना है, पुराना शब्द है विशेषण, क्योंकि पुराना मंदिर की विशेषता प्रकट कर रहा है। आशा है आप सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तक पर देख रहे हैं और दिए गए कार्य को समझ रहे हैं। अगले वाक्य में हमारा मकान मालिक दयालु है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे कौन सा शब्द विशेषण है? जी हाँ, दयालु। तो आप सभी बच्चे स्थान में लिखेंगे दयालु। आखिरी वाक्य, विभा साफ कपड़े पहनती है, यानी विभा संज्ञा है और इसकी विशेषता का शब्द कौन सा आएगा? साफ। तो आप सभी बच्चे लिखेंगे साफ। अगले कार्य में दिया गया है, दिए गए विशेषण में से सही विशेषण चुनकर खाली स्थान को भरिए। यहाँ जो खाली स्थान दिए गए हैं, इन स्थानों में आपने यहाँ से विशेषण शब्द चुनकर लिखने हैं। जैसे कि कप में चाय है, तो हम कौन सा विशेषण शब्द लिखेंगे? जी हाँ, गरम। आप सभी बच्चे लिखेंगे कप में गरम चाय है। ऐसे ही अगले में मेरी पेंसिल, जी हाँ, कौन सा शब्द लिखेंगे? लंबी। मेरी पेंसिल लंबी है। अगले स्थान में तोते की चोंच, कौन सा शब्द आएगा? लाल। तोते की चोंच लाल है। और आखिरी स्थान, गर्मी में कौन सा हम लिखेंगे शब्द? जी हाँ, ठंडा। गर्मी में ठंडा पानी अच्छा लगता है। प्यारे Goenkans, आज के विषय में आप सभी बच्चे अभ्यास करेंगे जो आपकी पुस्तक पर दिया गया है और इस अभ्यास को, इस कार्य को आप ऐसे ही पूरा करेंगे जैसा मैंने आपको समझाया। आज की कक्षा में आपके लिए इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।